अगर ये सबना नहीं तो क्या है खुदी में खुद को देखता हूं लेकिन फिर भी कभी खुद में खुद को नहीं देख पाता अगर ये मजाख नहीं तो क्या है सपने में भी सपनों की दुनिया में रहता और उन सारे सपनों के सच होने के सपने में जीता अगर ये सपनों की लहर नहीं तो क्या है खुद से ही खुद को बनाकर खुदी से खुद को मिटाकर खुदी में मिल जाता अगर ये खुद से खुद की लड़ाई नहीं तो क्या है जाग ना तो चाता मगर डर है कि अपनों सब कुछ खो दूँगा अब करू तो क्या करू इसमें भी कोई शक नहीं कि खुद को खोकर मैं खुद को पा लूँगा कि खुद कोईगा कितने लोग हैं आपर जो पिछले कई सालों से ध्यान कर रहे हैं यह इस रास्ते पर चल रहे हैं बहुत सारे लोग और मुझ सारे सो इसा कुछ भी नहीं है जो मैं आपको से खा सकता हूं या बता सकता हूं क्योंकि जब यहां-पर हम चलते हैं До हरे थे प्रावन के पास में जा रहा था, थोड़ा सा पेन हुआ था, मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड है, तो वो एक बड़ा सिंपल सा, उन्होंने मेरे से क्वेशन पुछाओ, मुझे हसी आगी, कहते हैं, यार रमायन में एक बात बताओ, लक्षमान ने उसकी सुपनगागी, ना का है, तो रमायन का गलत है, गलत तो यह है, कि बड़ी हाथ नहीं उठाना चाहिए था ना, बात करने थे, हाथ के उठाया, ऐसे ही, आप रमायन में जाओ, महावारत में जाओ, यहाँ जाओ, वहाँ जाओ, जहाँ भी जाओगे, आपको कॉन्फिक्स नजर आएंगे, बहुत तरीके के कॉन्फिक्स नजर आएंगे, कि एक तरफ यह कहा जा रहा है, दूसरी तरफ यह कहा जा रहा है, कि कॉन्फिक्स क्यों है, क्योंकि यह कहानिया है, और इन कहानियों में हम मतलब दूढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम मतलब दूढ़ने की कोशिश कर रहे है उसको literally देख करके कहानी के form में एक बहुत बड़े message को preserve किया हुआ है उस कहानी को जब आप unfold करेंगे तो अंदर से एक message निकल करके आएगा उस message को पकड़ना है इन गरंथों के दीप में अगर आपको जाना है तो पहले खुद को जानना हो उसके बिना कहानी समझ नहीं है एक एक बात जो रमायन में है जो माबारत में है या Bible में है या Quran में है वो सच है देखने का नजरिया लग लग है एक नजर से हम देखेंगे वो ही चीज़ हमको गलत लगेगी एक नजर से देखेंगे हमको सही लगेगी लेकिन है वो सब सच, जूट नहीं है किस तरपे है वो जब आप अंदर जाओगे धीरे-धीरे समझ आएगा कि राम है क्या, हनुमान क्या है, उसको वायू पुत्र क्यों बोला गया है मेडिटेशन में ब्रेथ का इतना बड़ा रोल क्यों बताया गया है जब ब्रेथ लंका में जाती है, यह लंका यही तो नहीं है कि यह शरीर जो सोने की लंका है सीता जो है वो कहीं हमारी कुंडलिनी शक्ती तो नहीं है जो रिसाइड कर रही है और जब हनुमान लंका में पहुचता है तो लंका में आग क्यों लगती है जब ब्रेथ हमारी पूरी बॉड़ी को जलाती है तो तब क्यों बोलते हैं उसको यह क्यों बोलते है कि शरीर को तपाना पड़ेगा और तपाने से क्या होता है यह शरीर कहा जाता है बान यहीं क्यों लगना चाहिए या राम में जदा ताके ताकत है राम में जदा ताकत है रामयाण में अगर आप ध्यान से देखोगे एक बड़ा मज़डार इंसीडेंट है उससे आपकी पूरी रामयाण ढह जाएगी पानी की तरह वो क्या है? लोगों ने भगवान मना दिया राम को, जब कि उस पूरी रवनान में भगवान कुछ और है भगवान राम का नाम है, ना कि वो इंसान है जिसकी बात की जा रहे है Getting a point? एक बार उसका एक छोटा सा किस्सा है जब जा करके वो पत्थर फेक रहे होते हैं, राम राम लिख करके उस में राम भगवान खुझ जा करके, एक पत्थर को उठा करके फेकते हैं समुद्र में, और वो डूब जाता है क्या मतलब है? राम नहीं है, राम नहीं है एक गाड़ी जा रही है माँ पर एक ड्राइवर बैठा हुए एक गाड़ी है गाड़ी किया है आपकी बॉड़ी है माइड जो है वो आपका ड्राइवर है जो बॉड़ी को चला रहा है आप बैठे हो आपको जपकी लग गए नीद आगी आप सो गए हो मैंड क्या कर रहा है जहां चाह रहा है, वहां लेकर जाह रहा है और बोडी को इधर उदर ठोक रहा है अब पीछे बैठे बैठे आप जटके खा रहे हो आप परिशान हो यह हो गारे है यह खेल है तो जैसी अब जाग जाओगे क्या होगा ड्राइवर को बता लग जागा कि भाई यह तो जाग गिया अब थोड़ा दरीके से चलाओ गाड़ी अब अब अगर उसको कोगे कि तुने ये करना है तो वो ये करेगा वो करना है तो वो करेगा उस गाड़ी को जहां लेकर के जाना है वहां लेकर के जा सकते हो जो चाहे हो, वो कर सकते हो यह है, तो आप कौन हो? जो पीछे बैठे हो, आप मालिक हो मालिक नौकर बन गया और नौकर मालिक बन गया यह जड़ा सारी की सारी प्रॉब्लिप सवाल एक्च्वल में यह है कि सबसे पहले तो कि स्पिरिच्वालिटी है क्या? क्या जो आदमी स्पिरिच्वालिटी में है क्या वो मटिरियलिस्टिक वर्ल्ड से कट गया? हो सकता है हाँ, हो सकता है ना हो सकता है एक मटिरियलिस्टिक आदमी इस वर्ल्ड में रहे करके एक spiritual आदमी जो पहाड पर जाकर चोटी पर बैठा हुआ है उससे लाग गुने जाता spiritual हो और दूसी तरफ एक ऐसा आदमी जो अपने आपको spiritual कहता है किसी भी वे में वो बिलकुली unspiritual हो, वो बिलकुली materialistic हो तो सारा खेल यहाँ है There is no dividing line between spirituality and materialism यह सिर्फ हमारे मन के वहम है हम खुद अपनी एक imaginary एक world create कर रहे हैं और create करके अपनी ego को भढ़ाने के लिए या तो हम बोल रहे हैं कि spiritual है या हम बोल रहे हैं कि materialistic है आप किसी को दिखाने के लिए कर रहे हो या फिर सच में आप कट चुकिया उसमें रहते हुएगी यसे कमल खिलता है कमल का क्या सिंबल है किचड के अंदर से कमल खिल रहा है क्या पूस्तर रही कैसे हो और कीचड क्या है कहीं जदुनिया ही कीचड तो नहीं है और इसमें से खिलना इस से हलका सा उपर उठना क्या यही spirituality है ये इसमें रमे रहना और उसको spirituality का नाम देना materialistic चीजों का नाम देना religion का नाम देना भगवान का नाम देना क्या वो spirituality है अभ्यास आपका right आप कर सकते हो यही करता है बेराग्य आप नहीं कर सकते है वो होता है अपने आप अभ्यास के through concentration किसी भी चीज पे किसी भी काम पे चाए बाहर चाए अंदर आप कर सकते हो meditation आप नहीं कर सकते meditation में जा सकते हो कोई अगर आपको कहता ना कि मैं meditation कर रहा हूँ इसका मतलब वो concentration कर रहा है ध्यान नहीं कर रहा है ध्यान में आप चले जाते हो जब कुछ करना ना पड़े अपने आप होने लग जाए तब आप ध्यान के उसमें हो हवस्था में अब ये विराग्य होता क्या है अगर आप किसी चीज को छोड़ने की कोशिश कर रहे हो तो आपको छोड़ने से attachment हो गई है जाती है जब आप अगे बढ़ते हो मट्रियलिस्टिक वर्ल्ड में देखो चीजा कैसे छूटती है ऐसी spiritual वर्ल्ड में छूटती है आज आपके पास में साइकल है, बाइक है, स्कूटर है, क्या है आपके पास में बाइक है तो अगर आपको कोई आपके देगा, कि भाईया, मेरी साइकल ले ले और अपनी भाईक मुझे देते, देते होगे? नहीं देते होगे गाड़ी देगा तो? हाँ, पिर तेयार है और चल्ली चाहिए गाड़ी गाड़ी, बड़िया गाड़ी है, बड़िया, ब्राइड न्यू गाड़ी एक्षेंज हो जाएगी गाड़ी आपको मिल गई, सब्सक्राइब सेंट्रो मिल गई कल को कोई आता है, और बड़िया आपको गाड़ी देता है, होंड़ा सिट्टी देता है जिसके पास में सिरफ बाइक है, इसको आप बोलोगे मिरको अपनी बाइक दे दे, आप अपनी जान लगा दोगे, अपनी बाइक नहीं दोगे, लड़ पड़ोगे उस आदमी से, चाल लोग भी आजेंगे, आप बाइक को नहीं छोड़ोगे, लेड जाओगे वाँ साडक पे बाइक नहीं छोड़ोगे, अपनी जाओगे, अपनी बाइक छोड़ जाएगा, ऐसे ही स्पिरिचुएलिटी में समझ आने की बाद है, स्पिरिचुएलिटी इस नथिंग बट अंडेस्टांडिंग अप दी टूथ, जैसे जैसे आपकी समझ भढ़ती चली जाएगी, इसी को consciousness बोला गया, इसी को knowledge बोला गया, अलग-अलग नाम से उसको बोला जा रहा है, knowledge कहां से आती है, consciousness के स्टर के बढ़ने से, जितनी आपकी awareness, आपकी समझ, आपकी understanding, इस दुनिया की बढ़ती चली जाएगी, तो जो छोटी-मोटी चीज़े हो, अपने आपी छूटती चली जाएगी, शोटी नहीं पढ़ेगी, शोटी नहीं सकते, जब परम अनन्द मिली गया, तो छोटी-चोटी चीज़ों में आपको कहां अनन्द आएगा, जब भी आपका मन शान्थ होगा, कुछ भी करने से, वो अच्छे करम है, जिससे भी आपका मन अशान्थ होगा, या द अगर इसका मैं base बताओं, base, कि क्या करना है और क्या नहीं करना, जो भी इस category में fall होता है, वो अच्छे करम है, जो इस category से बाहर है, वो सब बुरे करम है, वो क्या है, सबसे पहला self inquiry, सबसे अच्छा करम है, इससे अच्छा दुनिया है कि कोई करम नहीं हो सकता, spirit of inquiry, वो inquiry क spirit किया है, कि मैं हूँ कौन, इससे अच्छा करम दुनिया में और कोई नहीं है, हो ही नहीं सकता, तो कि यह आपको अंदर ले करके जा रहा है, बागी सारे विचार आपको बाहर ले करके जा रहा है, तो कितने लोग के अंदर यह सवाल उठाए, कि मैं कौन हूँ, कहां से आ अब बुराई के रास्ते पर, अपने आभी चल पड़ोगे, चलोगे नहीं, चलने लग जाओगे, दूसरा क्या है, सेल्फ कंट्रोल, जो करने से आपका सेल्फ कंट्रोल बढ़ रहा है, किसके उपर, अपनी दस इंदरियों के उपर, जो हमारी पांच ग्याने इंदरियां है, पांच कर्में इंदरियां है, और एक दश इंदरि जिसको बोला गया है, माइड, अगर सिंपल भी में देखा जाए, तो इस ग्यारा के भार और कुछ भी नहीं, सिर्व इन ग्यारा भे आपको कंट्रोल करना है, वो ही लोग नहीं कर पा रहे हैं, और एक आदमी कहता है कि मैंने स्विंग सीख ली, कहां सीखी? पानी के बार, पानी के बार, तब पता लगे है, उसको स्विंग आती है नहीं, जब वो पानी के अंदर जाएगा, तो जब वो इंदरियां आपके ओपर हावी होती हैं, तब उस समय आपको अपनी विलपावर को, अपनी इच्छा जो इच्छा शक्ति की उसी की है अंदर जो है उसकी इच्छा शक्ति को ले करके सामने आना है और उस समय धीरे धीरे अगर आपका अपने ओपर गंट्रोल आता चला गया आता चला गया एक एसी स्टेट आजेगी जब आपको अंट्रोल करना नहीं पड़ेगा यह सब दस की आपके सारी पावर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् इसमाइन्द के साथ के युद को बोला गया है। रमायन और मावरत। तरह तरह के युद्ध होने और उस युद्ध को कैसे लड़ना है। यही अभ्यास यही और इस युद्ध को लड़ करके कैसे जीतना है जो आप जीत जाओगे तो धरम की स्थापना अपने आप हो जाएगी कर दे ही नहीं पड़ेगी उसी को धरम बोलते हैं तब तक जब तक के आप नहीं जीते उस युद्ध को तब तक सब इमाजीनेशन जाए अधरम में धरम की बात करते चले जाएंगे और कहेंगे अम धरमात्मा है आरे ना भाइग ना कर्विन एक साल पहले मैं धरम शाला गया था और वहां जा करके एक पहाड है जहांपर कोई गाड़ी नहीं जा सकती वहां से 20 मिनिट पैदल चलके जाना होता है और वहां पर जा करके एक होटेल बना हुआ है वहां पर अपनी सांसों की भी आवाज शोर सुना ही देती है तो मैं 10 दिन तक वहीं था और मैं बैठा हुआ भाहर ध्यान करने के लिए शाम को करने बैठा था करीबन 4-5 बजे और 7-8 बज गए, 9 बज गए, मुझे नहीं पता कितना क्या टाइम हो रहा था रात हो गई थी रात होते होते, वहां पर बहुत तेज मेरे कानों के अंदर, एक जिंगूर की आवाज सुनाई देने लिए जिंगूर पता है सब को क्या होता है, जंगल में नहीं होता है, वो गरररर करके वो आवाजे आती है उस आवाज को मैंने देखना शुरू किया, देखना मतलब मन की आखों से देखना एक आख से देखना, जिसमें एक आख से देखने की बात करी गई है न, एक आख से देखना, उसको देखना शुरू किया, बंद आखों से, जब उसको देखा तो, वो एक आवाज नहीं थी, वो दो आवाजे थी, दो के बाद में और दिखी, फिर और दिखी, फिर और दिखी, उसके अंदर कई आवाजे थी उस एक जिंगुर की आवाज में बहुत सारी आवाजे थी उस आवाज को तोड़ा तो समझ आया है कि ये एक आवाज नहीं है एक लग रही थी एक नहीं है, उसके अंदर बहुत सारी आवाजे हैं जिसे एक वीडियो देखते हैं, वीडियो में एक सेकंड में 25 फ्रेम निकल जाते हैं, 25 तिल फोटोग्राफ निकलती हैं देखने में क्या लगता है, कि मैंने 1 सेकंड देखा, जबकि 25 फ्रेम निकल गए अगर उसको slow motion में कर दिया जाए, तो आपको समझ आएगा कि यह हो क्या रहा है, फिल्म चल कैसी रही है तो जैसा आप फिल्म के वारे में सोच रहे हो और जो फिल्म है, उसमें फर्क आता चला जाए ऐसे ही आवाज में है, ऐसे ही हर चीज में है, ऐसे ही smell में है, हर चीज में है, जो भी हमारी इंद्रिया है जो हम सोच रहे होते हैं, जैसा हमको दिख रहा होता है, वो कुछ और होता है, रियालिटी ही कुछ और होती है यह हमारी mind की perception होती है जो उसको interpret करके उस sound को देती है जैसे ही मेरा ध्यान उस आवास में जा रहा था वो expand करती चली जा रहे थी बढ़ती चली जा रहे थी ध्यान हटा, वहां से दूसरी आवास की तरफ आया जो base था, जिस आवास की उपर ही आवास तिकी हुई थी, तो वह आवास गया कहा है, कहां से आई, कहां गई, पता नहीं तो जब तक मैं देख रहा था बहुत सारी आवाजे थी जो आवाजे एक उस आवास में से निकल करके आ रही थी उसी में से आई, उसी में से गई उसको भी देखना बंद किया तो मैं भी नहीं था कुछ नहीं था कुछ नहीं तो अब इस experience में मुझे क्या समझाया यह चीज हो गए और कई पर क्या होता है कि वो चीज हो जाती है यहीं पर self inquiry का बहुत बड़ा रोल आता है जो मैंने आपको कहाना self inquiry हर चीज को समझना है सिर्फ experience नहीं करना है उसको समझना भी है कि क्या है क्यों है कैसे है क्या हो रहा है कैसे हो रहा है तो उस समय नहीं समझ आया है उस समय तो बस यह experience register हो गया लेकिन जब बाद में इसके बारे में मैंने समझने किकोशिश करी तो मेरे को दो चीज़े मोटी मोटी समझ में आई एक ये कि जब भी हम अपना ध्यान किसी भी चीज़ की तरफ लगा देते हैं चाहे वो आवाज हो चाहे वो लाइट हो चाहे वो कुछ भी हो वो एक्सपैंड करने लग जाती है वो बढ़ने लग जाती है दूसरी चीज़ जो समझ आई कि वो आवाज थी मुझे लगता क्या था कि वो आवाज है इसलिए मैं उस आवाज को सुन रहा हूं जबकि सचाई क्या थी कि मैं सुन रहा था इसलिए वो आवाज थी अब इसको आवाज से हता करके कहीं और डावते आप हो इसलिए मैं आपको नहीं देख रहा हूं मैं देख रहा हूं इस वज़े से आप हो नहीं तो आप हो ही नहीं उसमें सिरफ आप नहीं हो नहीं देख रहा हूं यह सब एक ही है अग नहीं है आप भी जो देख रहे हो चाहे अपने आपको देख रहे हो शीशे में चाहे इनको देख रहे हो चाहे मुझे देख रहे हो नहीं नहीं आप देख रहे हो इस वज़े से मैं आपको दिख रहा हूं जहां आपने देखना बंद किया यह हो गया जो मैं आपने experience के base पे आपको बता रहा था practically समझना है कैसे होता है scientifically समझना है कैसे होता है quantum physics को study करना शुरू करता हूँ quantum physics के बारे में किसी ने सुना है science है कोई spirituality नहीं है कोई theoretical बाते नहीं है यही जो बात मैं आपको बोल रहा हूँ observer effect बोलते हैं इसको जब कोई देख रहा है तो matter है यह matter है नहीं देख रहा है तो सिरफ waves है उड़ जा है जो बहे रही है देखने से सब चीज़े materialize होती चली जा रही है बंती चली जा रही है तो मैं आपको देख कहां रहा हूँ और कौन देख रहा है क्या आप सच में हो या मेरी सिरफ एक imagination हो इसको मैं एक simple example के थरू simple जिसको कोई छोटे से छोटा बच्चा भी समझ सके और बड़े से बड़ा आद्बी भी समझ सके किसी भी state में हो वो meditation में beginner level पे है या बहुत advanced level पे है वो समझ जाएगा कोई भी समझ सकता है इसके लिए मुझे एक volunteer चाहिए जो यहाँ पर आना चाहें anybody आप आखे बंद कर लीजिए अब ना जो जो मैं कहूंगा उसको आपको imagine करते चले जाना है अब जो मैंने भी आपको कहा है ना उसका live आप एक example देखने वाले है live example अपने सामने कि basically क्या होता है क्या खेल है यह माया है क्या करम क्या है धरम क्या है मोक्ष क्या है मुक्ती क्या है जनम क्या है मरल क्या है life क्या है death क्या है after death क्या है Before life क्या है तो सब कुछ है इसके अंतर अगले दस मिनिट के अंधर-अंधर सब सब क्लियर होता जा लगए अब यह माँ समाज़ नहीं को इनको अभा में अड़ाने वाला हूं जादू नहीं है भाई आप में से कितने लोग सपने देखते हैं रात को सुते समें सब देखते हैं जब आप सपना देख रहे होते हैं तो सपना सच लग रहा होता है यह जूट लग रहा होता है सच लग रहा होता है सपने कैसे आते हैं यह देखना है अपने को कोई ना कोई अंधर डिजायर होता है तभी सपना आ रहे है भूत बार आप देखेंगी जो सपना है गहारे है वो हमारे किशने किसी डिजायर से रिलडीडि याता है जो थो अप्रियालिटी में नहीं कर पारे है उसको सपने में करने की कोशिश कर रहे है होता ऐसा? इसको के साथ होता है? कई बार abstract सा कोई सपना आता है इसका मतलब वो desire तो है लेकिन आपको पता ही नहीं है कि आपके कितनी गहराही में जाकर कि वो desire है जिसकी वैसे वो सपना आ रहा है बिना काम ना गए सपना नहीं आ सकता अब ये सपने में है और इन्होंने क्या किया अपने mind में imagination बना लिए कि मैं एक लड़का हूँ और बिल्कुल वैसा ही जैसा कि ये बनना चहती है जिसकी body बहुत strong है बिल्कुल abs, vabs, ये, वो बिल्कुल fit, physically fit और एक boat के उपर, समुदर के बीच में जा रही हूँ, मैं ऐसे खड़ी होई हूँ चल रही है सामने से इतनी देर में, इनकी नजर पड़ी एक मचली के उपर, एक मचली बड़ी सुन्दर सी मचली golden color की, वो मचली जा रही है जबकि क्या वो इनसे अलग है मचली क्या है, वो भी तो इनी की imagination है अब इसको ध्यान से समझदा है, एक एक करके होने की बजया, अगर मचली होता तो समुद्र के नीचे की दुनिया जा करके देखता बिना कोई मास्क लगाए, बिना कुछ करे यह भी एक दुनिया है, मज़ा आ जाता कामना उठ गई, डिजायर उठ गया डिजायर इस दो रूट कॉज अप एक्सिस्टेंस यही कर्म है जहां डिजायर उठा, कर्म हुआ अब जैसे यह डिजायर उठा इमीजेटली उसी मचली के अंदर पेट में यह पहुच गई और सपने में टाइम और सपेस नाम की कोई चीज नहीं है जो हमारी रियल लाइफ में चीजें 50 साल में होती है वो सपने में 50 सेकेंड में हो जाती है तो क्या हुआ, इमीजेटली इनके अंदर वो आया उसके अंदर पेट में वो पहुची और वहां से वो निकली और फटा-फट से बड़ी हुई और तयायर रही है अब यह क्या बन गई? मचली अब उस लड़के को भूल गई अब यह मचली है और मचली की दुनिया देख रही है मचली की नजर से दुनिया को देख रही है चाहे उस लड़के को देख रही है चाहे समुद्र के अंदर देख रही है जलिग जाए गोल्डन कलर कि बड़ी शिस प्रिमयागे गौफणाएं अगर सब्यों हिख्ये इग्दम इनकी नजर बड़ी कि यहां पर एक और मचली है इसके साथ में उसके दो चोटे चोटे अच्री मुझे हैं और उसने कहा कि यार काश मेरे भी दो बच्चे होते है बड़ा सिंपल सा डिजायर है उठे का ये अगर सपने की आप गहराई में जाओगे ऐसी तो सपने बनते हैं बस ये हैं कि हम उसको देखते नहीं है हमें पता नहीं लग रहा हूँ था कैसे बन रहे हैं मैं आपको चेन सोनी चाहिए जैसे इड़ायर उठा उनके अंदर से मस्लिया बार रहागे अब ये विदो मचलियों के साथ में तैर रहे हैं और क्या बोला लेएं कि ये दोनों मचलिया ये जर दोनों हैं ये मेरी बाकी 되면 इस कोई मेरा नहीं इस मचली के लिए ये फोप्य को पीछ ब् интерес कि समझें? क्या हो रहा है? वो लड़का भी यही है, मचली भी यही है, सब कुछ यही है अब एक दिन एक शिकारी आया और उसने आ करके काटा फैका और काटा जा करके यह तो बड़ी थी, यह तो बच गई, इन्होंने देखा एक दम से लेकिन जो बच्चा है, जिससे आपको इतना प्यार है, जिसके साथ पता नहीं, कब तक आप खेलते रहे, खेलते रहे、 खेलते से रहे और बड़ा जबर्दस अटाश्मेंट है आकि उस अटाश्मेंट को आप अपने माइंड के लेवल पे, बॉडी के लेवल पे, फील कर चुके हो, बहुत अच्छे तरीके से आप फील कर चुके हो, और जैसे ही उसके गले में काटा पड़ा, वो छट पटाने लगा, आपका जो बच्चा है, एक बच्चा है, दूसरा वो रोने लगा, जो दूसरी मचली है, और आप उसको देख रहे हो, अपने बच्चे को, आप बचाने की कोशिश कर रहे हो, उसकाटे से लड़ रहे हो, अपने आपको उससे जा करके टक्रा रहे हो, लेकिन आप उसको चुडा नहीं पा रहे हो, और धीर धीरे करते करते वो वो विचारी खूनी खूनी खून जा गाड़ा था, मैंने किसी का क्या बुरा किया था, जो मेरे बच्चे को मार दिया, मैं अच्छी खासी खेल रही थी अपने बच्चे के साथ में, क्या दिक्कत थी, कोई दिक्कत नहीं थी, क्यों आँ करके शिकारी ने मारा मेरे बच्चे को, क्यो मारा, और उनके अंदर गुस साना जाइज है आपको कि मैं नहीं छोड़ूगा मेरे बच्चे को कैसे मारा इसके मैं नहीं छोड़ने वाला यही हुआ इनके साथ में तो सपनों की एक लियर में से दूसरी लियर में से एक और लियर निकल गई और हर लियर अपने आप में complete universe है एक complete दुनिया है और जैसे ही ये कामना उठी जैसे ही ये desire उठा इनके अंदर immediately ये यहां से हट करके कहां पहुच गई एक lady थी जो for example pregnant होने वाली जी तो सीधा उनके coke में पहुच गई उनके अंदर वहां पर गयी जा करके पैदा होई Tolda गही बड़ी होई बड़ी होई और बड़ी होगई वहां पर वह लड़का है बद्ला लेने के लिए पैदा हुई उसने जा करके उच उस-च ने जा करके उस-चिकारी और व siete-चिकारी मर आदमी जो सनाव पे चल रहा था समझा रहा है वो पहला यहां से क्या बनी थी? एक लड़का बनी थी इसकी बॉड़ी बहुत स्ट्रॉंग थी जो बोट पे जा रहा था क्या था वो? वो ही तो शिकारी था वो ही तो है वो शिकारी जिसको बॉड़ा होने के बाद में मारा गया है वो भी यही और वो भी वो भी और वो भी बहू अर वो भी बहू ही अब सबसे मज़दार चीज़ आप एक बार आँख बंद करिया यह जो पूरी दुरियाएं और क्रियेट हुई है इनके अंदर इतो है तो अभी यहाँ पर जो कुछ चल रहा है मेरा सिंपल सा सभाव यह है की यह कहा है आपको यह तो समझ आ गया कि आगे तक की जितनी chain थी वो सब इनके अंदर ही है कि पीछे की chain कहा है कहां है जहां पर time और space नाम की कोई चीज नहीं है यही सवाल है जो आपको अपने अंदर भरना है अपने अंदर डालना है यह आपको end तक ले जाएगा end तक ले जाएगा कि अगर मेरे सपनों की दुनिया में मैं यहां से वाँ, वाँ से वाँ, वाँ से वाँ, वाँ से वाँ, टाइम भी क्रेट हो रहा है, स्पेस भी क्रेट हो रहा है, लोग भी क्रेट हो रहे है, दुनिया के अंदर दुनिया बंती चली जा रही है, सब कुछ होता चला जा रहा है, तो मैं यह कैसे कह सकता हूं कि यह जो हो रहा है ये भी मेरी पीछे कोई imagination नहीं थी हो सकता है हो सकता है कि जो कुछ मैं कह रहा हूँ उस सब बक्वास हो हो सकता है उसमें कुछ सच हो उसका जवाब सिर्फ और सिर्फ आपको अपने अंदर जाकर के मिलेगा बार से नहीं मिल सकता I don't believe in the word God I believe in God which is nameless for example एक आदमी है जो यहां पर पहुच गया और अपने आपको शीशे में खड़े होकर के देख रहा है खड़े आप भी वही हो देख आप भी रहे हो फर क्या उसकी सारी धूल हट गई अब वो खुद को देख रहा है खुद के निराकार रूप को देख रहा है जो बेश है हर चीज का सब कुछ बदल रहा है लेकर वो नहीं बदल रहा है वो भई का भई है बिलकुल स्टिल है और उसे के अंदर सब कुछ हो रहा है और आप जब उसको देख रहे हो तो कोई उसको देख करके बोल रहा है कि ये परमात्मा है कोई कह रहा है कि हम इसके बच्चे हैं बिल्कुल ठीक है, क्यों नहीं है ये कहना गलत होगा गलत क्यों है, यही से तो आप आये हो ना उसी reflection में जब खुद को देख रहे हो जब आप खुद के दर्शन कर रहे हो तो आपको ये लग रहा है कि वो अलग है क्योंकि आप खुद को कभी नहीं देख सकते लेकिन जिस purity में जा करके last state में आप खुद को देख रहे हो तो आप खुद ही हो deeper realization आपको है लेकिन आपको लग रहा है कि इसके beyond भी कुछ है तो कोई कह रहा है कि ये भगवान है जो दिख रहा है जो निराकार है, जो ये है, जो वो है और वो बिल्कुल ठीक कह रहा है तो कि अब वो depend करता है किस way में कह रहा है कोई कह रहा है भगवान ने दुनिया बनाई है बिल्कुल सच है भगवान ही रहा लेकिन भगवान ने बनाई है भगवान में से जो निकला उसने बनाई है वो भी तो भगवान ही है, वो भी सच है जूट किसे कहोगे कोई कह रहा है अहम ब्रहमस्मी I am that कि मैं ही वो हूँ वो भी सच है कहने का तरीका अलग अलग है कहने का तरीका थोड़ा सा अलग अलग है सब सच है जूट कुछ भी नहीं है कहने का तरीका अलग अलग है जो भक्ती में जा करके डूप करके बोलेगा वो कहेंगा परमात्मा है जो ग्यान में जाकर करके डूप करके बोलेगा साक्षाद देखकर करके बोलेगा वो करेगा रहे तो मैं खुदी हूँ बाते किसी ने भी गलत नहीं कहीं ना जीजस ने ना इस ने ना उस ने किसी ने गलत नहीं कहीं सब ने ही की बात कही है लोगों ने क्या किया बातों को छोड़ दिया और अपनी कामनाओं को पूरा करने के लिए बगवान को यूज कर रहे है कि है बगवान मेरी ये कामना पूरी करो वो करो वो करो जब भी बगवान क्या रहा है कामनाओं को छोड़ो उसको नहीं समझा उसमें अपना फाइदा न जो ना बन रही है, ना मिट रही है, चोबिस घंटे चल रही है, जिसको अभी मैं सुन रहा हूँ बोलते वक्त भी, चुप होते वक्त भी सपने में भी, उठे वे भी, गहरी नीन में भी इस आवाज का सिम्रन करना, इस साउंडलेस साउंड का सिम्रन करना इसको पकड़ना ही अभ्यास है इसको पकड़ना ही भक्ती है इसको जानना ही ग्यान है और इसकी तरफ भरना ही कर्म है और कुछ नहीं है इसके बाहर और कुछ नहीं है लोग नाम अलग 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 दे रहे हैं अलग अलग नामों में उलज गए हैं और वो यह नहीं सबच पा रहे, अब इस चीज को वो accept नहीं कर सकते, इस चीज को आपका mind accept नहीं कर सकता, क्योंकि जैसे ही mind ने आपके इस बात को पूरी तरीके से accept कर लिया, तो दो दिन नहीं लगेंगे, अगले ही second में आप यहां से निकल करके फुर महां पोँच जाओग mind को कुछ ऐसा दिखाना पड़ेगा, जहां पर जाओगे, mind भी अपने घुटने टेखते, और फिर उसके अंदर से आवाज आए कि यही प्रभू है, यही भगवान है, मैं क्या करूँ भईया, मैं अपने हतियार डाल दिये, अब आगे और कुछ नहीं है, तो mind surrender कर देगा, इंदरियां surrender कर देंगी, आप surrender कर दोगे, जब surrender कर दोगे जाइन में देखोगे, सिर्फ आप ही रह जाओगे. नहीं ही जाओे जाओे, तो मैं अबिजन वहीं है, तो रहए जाए ह JUक फिता है, तो रह जागे जावे